नमस्कार दोस्तों तो TATA Power में एक और शानदार खबर आ गई है। मैं कई दिन से कह रहा था नहीं जाएगा ये 200 से नीचे, पर लोग कह रहे थे गिरेगा गिरेगा, ये और गिरेगा। ऐसा नहीं होता है। अब हुंडई ने भी पार्टनरशिप किसके साथ की है? TATA Power के साथ 34 डीसी फास्ट चार्जिंग स्टेशंस लगाने के लिए अक्रॉस इंडिया। और ये पहला स्टेप है। हुंडई अगर गाड़ी बनाएगा तो किसके चार्जिंग स्टेशन लगेंगे? TATA Power के। अगर मारुति बनाएगा तो किसके लगेंगे? TATA Power के। कोई भी हो, वो किसका इंफ्रास्ट्रक्चर यूज करना चाहता है? सिर्फ TATA Power का चार्जिंग स्टेशन का। तो मैं तभी कह रहा हूँ लोगों, कितना भी TATA Power भी, TATA मोटर्स की गाड़ियां बिके ना बिके, ईवी में वैसे तो वो नंबर वन है, वो तो यूज़ करेगा ही करेगा, बट उसके अलावा जितने भी हैं, जितने भी आपको मैन्युफैक्चरर्स पता है, हुंडई मोटर्स उनमें से एक बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरर, इंडिया में सेकंड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है, मतलब सेलर है कार का, तो वो भी किसके तरफ जा रहा है? TATA Power की तरफ जा रहा है। सिक्सटी वोट किलो वोट के चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की बात चल रही है, थर्टी फोर ये लगाए जाएंगे, ट्वेंटी नाइन सिटीज़ में लगाए जाएंगे। इसके बाद सीईओ ने कहा है कि हम खुश हैं कि और भी कंपनीज हमारी तरफ मुड़ रही हैं, और ये आपको पता ही है पंद्रह सौ ज़्यादा ईवी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से है EV charging station Tata power के पास, ये और ऐड करने वाले हैं। तो ये लगातार चलेगा दोस्तों, ये प्रोसेस नहीं रुकने वाला। आपको लगे कि आज ये खत्म हो जाएगा, कल और कंपनी नहीं आएगी, ये काम चलने वाला है अगले पाँच साल छः साल तक लगातार। और इसमें सबसे नंबर वन पे कौन सी कंपनी रहेगी? TATA Power. और देखिए आज साढ़े छः परसेंट के ऊपर गया है। इसमें कोई ये नहीं है कि ऑपरेटर भगा रहे हैं, ये काम के बलबूते अपने प्रोडक्ट में। कल भी कहा था सत्रह सौ करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट मिला, तब भी लोग कह रहे थे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। होगा दोस्तों, मार्केट जब अठारह हज़ार टच करेगी ये तीन सौ से ऊपर आपको ईजिली दिखेगा, तीन सौ का चार सौ भी दिख सकता है। कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट हाँ स्टॉक बहुत शानदार है लॉन्ग टर्म के लिए, कोई डाउट नहीं है। आज दो सौ इकतालीस आपको दो हज़ार भी मिल जाए किसी दिन, तो लॉन्ग टर्म वालों को तो सोचने की जरूरत नहीं है। इसके अंदर कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट हाँ स्टॉक बहुत शानदार है, खबर बहुत अच्छी है।